हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। सो CA Intermediate के जो स्टूडेंट्स हैं वो बार बार एक ही बात को लेके बात कर रहे थे कि सर हमारे एग्जाम्स जो है अब जनवरी 2025 में होने हैं। पहले तो नवंबर 24 में होने थे, पर अब वो जनवरी 25 में जा चुके हैं। तो उसके लिए सर हमें एक बार के लिए स्ट्रेटेजी बता दीजिए, because batches अभी चल रहे हैं, कुछ सब्जेक्ट्स आपके बिल्कुल कंप्लीशन फेज में है, कुछ सब्जेक्ट्स जो आप लोगों के अभी आने वाले समय में कंप्लीट हो जाएंगे। सो हमें किस प्रकार से स्ट्रेटेजी मेंटेन करनी चाहिए, कितनी रिवीजन करनी चाहिए, किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। पूरी की पूरी वीडियो उन्हीं सेट ऑफ स्टूडेंट्स के लिए कि उन्हें क्या क्या करना चाहिए जो बच्चे हमारे साथ में पढ़ रहे हैं या जो अपने लेवल पे खुद तैयारी कर रहे हैं। सो, मेरे प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे एक पूरे का पूरा टाइमलाइन लेके आया हूं और मेरी बातें बड़े ध्यान से आप लोग सुनते जाएंगे। तो बेटा अगर मैं बोलता हूं आज 20 जून है, जो कि हम अपने पास में एक पर्टिकुलर डेट पे टेकअप कर रहे हैं। नाउ मैं मानता हूं आप लोगों के लिए बेटा एक तो सबसे पहले जो ग्रुप 2 के है उसमें एफएम और जो ऑडिट का सब्जेक्ट है वो आप लोगों का अभी शुरू होना है फ्रॉम फर्स्ट ऑफ जुलाई ऑनवर्ड्स, ठीक है ना। And by that time thirtieth of June तक आप लोगों का लॉ और कॉस्टिंग का जो सब्जेक्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा, जो बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे हैं। ऑब्वियसली जो बच्चे जो है और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे या लेट से अपने पास में सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो उन बच्चों के लिए वो अकॉर्डिंगली इसको थोड़ा सा चेंज कर लेंगे, ठीक है ना, इस प्लान को। नाउ अब 30 जून तक आपके दो सब्जेक्ट्स एक बार के लिए कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है ना, और फर्स्ट जुलाई से इनकी बजाय आपके पास आ जाएंगे दो और सब्जेक्ट जो कि ग्रुप 2 के एफएम एंड ऑडिट का। पैरेलली आप लोगों का अभी एडवांस अकाउंट और टैक्सेशन चल रहा है, वो मोर और लेस मान के चलो twenty to thirty first of July तक के बीच में कंप्लीट हो जाएगा। सो 31 जुलाई तक आप लोगों का ग्रुप 1 पूरे का पूरा कंप्लीट हो जाएगा, उसमें कुछ भी नहीं बचेगा। And now in that case आप लोगों का सिर्फ और सिर्फ रह जाएंगे बेटा दो सब्जेक्ट की classes which will be only FM and audit, and आप लोगों के चार सब्जेक्ट हो जाएंगे। तो उस तारीख से बेटा आप लोग अपने पास में रिवीजन शुरू कर सकते हैं किसी भी दो सब्जेक्ट्स की, किसी भी दो सब्जेक्ट्स की आउट ऑफ द ग्रुप 1 के जो तीन पेपर है और जो कॉस्टिंग है, क्योंकि वो भी आपका कंप्लीट हो चुका होगा, ठीक है ना। तो उसमें मैं प्रेफर करूंगा कि आप लॉ और कॉस्टिंग से शुरू कर सकते हो, because उसको करे हुए समय हो चुका होगा, एडवांस अकाउंट टैक्सेशन आपका इमीडिएटली कंप्लीट हुआ होगा, तो आप उन दो से शुरू कर सकते हैं। बट एक महीने के बाद जाके I will recommend कि सितंबर के स्टार्टिंग से आप ऑल्टरनेट पे आप एडवांस अकाउंट और टैक्सेशन भी शुरू कर सकते हैं। आप ऑल्टरनेट पे आ जाना कुछ समय के लिए, कुछ समय के आप ऑल्टरनेट पे आ जाना। And probably by thirtieth of September तक आपका ग्रुप 2 के भी जो दोनों सब्जेक्ट्स है वो कंप्लीट हो जाएंगे, FM and audit, obviously plus minus few days, obviously that can obviously वो हमेशा एक रहता है। नाउ आपकी फर्स्ट रिवीजन एक बार के लिए चालू हो गई थी बेटा 1 अगस्त से ही, जब आप लोगों ने शुरू करी, एंड वो धीरे धीरे चलती जा रही है। एंड एक टेंटेटिव टारगेट रखना है कि 15 नवंबर तक हम लोग अपनी फर्स्ट रिवीजन को कंप्लीट कर देंगे। सर किन चीजों का ध्यान रखेंगे फर्स्ट रिवीजन, वो मैं आगे जाके बात करूं, मैं टेंटेटिव टाइमलाइन दे रहा हूं आप लोगों को। ऑब्वियसली जिन बच्चों का बैकलॉग है, जिन बच्चों ने लेट से कॉस्टिंग नहीं शुरू की थी वो अब शुरू करेंगे, दोनों ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके में थोड़ा सा चेंज आएगा और वो अकॉर्डिंगली क्या होगा, मैं यहाँ पे अगर आपको 3 रिवीजन सजेस्ट कर रहा हूं तो वो 2 रिवीजन करेंगे, या उन्हें थोड़ा सा अपना जो टाइम है उसको थोड़ा सा और प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करना पड़ेगा, ताकि वो अपनी अगर 3 रिवीजन करना चाहते हो तो कर सकते हैं। फर्स्ट रिवीजन टेंटेटिवली 15 नवंबर तक, सेकंड रिवीजन 25 दिसंबर तक आप कंप्लीट कर लीजिए, 40 days for the second revision of six subjects. And फिर probably exams will start considering कि मुझे ऐसा लगता है मिड ऑफ जनवरी तक शुरू होंगे, ठीक है। तो उस केस के अंदर में आप अपने पास में बचे हुए जो दिन होंगे पंद्रह एक दिन, उसमें आप अपने थर्ड रिवीजन कर सकते हैं। अगर किसी वजह से मान लीजिए एग्जाम बिल्कुल स्टार्ट ऑफ जनवरी में होते हैं, सो अपने थर्ड रिवीजन अगर करनी है तो थोड़ा सा पांच पांच दिन आप पहले करने की कोशिश कर लीजिएगा, या आप दो बहुत अच्छी रिवीजन कर लीजिए, कुछ सब्जेक्ट्स की तीन रिवीजन कर लीजिए। जैसे थ्योरी सब्जेक्ट्स में हमें कहीं ना कहीं हमेशा टेंशन रहती है क्योंकि याद करना पड़ता है चीजों को, प्रोविजंस को, तो accordingly that will be change जब एक बार के लिए एग्जामिनेशन की डेट शीट बेटा आप लोगों की आ जाएगी। बट एक टेंटेटिव प्लान रख के रखिए और इसी को लेके आप सारे का सारा अपने पास बेटा टाइम टेबल वगैरह और बाकी चीजें आप लोगों ने बनानी है। नाउ मेरे प्यारे बच्चों, जब आपने फर्स्ट रिवीजन करनी है, देखिए एक तो आप लोगों की कुछ क्लासेस अभी चल रही है, उसके दौरान में सबसे इंपॉर्टेंट है जितने भी क्लासेस अब बची है, चाहे वो ग्रुप वन की है चाहे ग्रुप टू के आपके सब्जेक्ट्स आने हैं, मेक श्योर आप क्लासेस में रेगुलर रहेंगे, उसके होमवर्क को अपने पास करते रहेंगे, आप कोई भी उसमें बैकलॉग नहीं होने देंगे। उसमें अभी से अगर क्वेश्चन मार्क कर सकते हो तो बहुत मदद आती है रिवीजन के अंदर में आप लोगों की जो डिफरेंट क्वेश्चन है। अब जो बात आती है बेटा फर्स्ट रिवीजन के अंदर में, you have to focus on the concept. Concept सबसे पहले किसी भी टॉपिक के अंदर में आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन खुद हाथ से करके देखने हैं, एटलीस्ट मान के चले फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट, और सिलेक्ट कर लीजिए क्वेश्चन जिनमें डिफरेंट पॉइंट्स है, वो अलग क्वेश्चन अपने पास मार्क करते जाइए। एंड स्पेशल फोकस icai के स्टडी मैट के क्वेश्चन में, चाहे वो किसी भी आपका सब्जेक्ट है। In my book in advance accounting I made sure कि आपके पास ICAI study mat, RTP, PYQ सब कवर है in subjective question as well as MCQs as well, तो आपकी सारी चीजें कवर है, तो मेक श्योर कि आप उसको करते हो और बाकी सब्जेक्ट में भी आपको ये इंश्योर करना है कि ये चीजें होती जाए आप लोगों की, वो कवर हो जाए, ठीक है। आप हैंड रिटन नोट्स का फायदा उठाएंगे, be it in any subject, accounts में अगर मैं बोलूं तो specially for the years, and बाकी सब्जेक्ट में भी जो भी हैंड रिटन नोट्स आपके बनाए गए हैं टीचर के द्वारा उसका यूज करिए, जहां नहीं बनाए गए अगर आप खुद बना सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, आपको मदद मिलती है उसकी हमेशा नेक्स्ट रिविजन में। एंड एमसीक्यू प्रैक्टिस आपने चैप्टर बाय चैप्टर साथ साथ करते जानी है, except for obviously case study based, because वो सिलेबस कंप्लीशन के बाद ही जनरली हो पाती है, आ, क्योंकि और मिक्स क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है ना। जैसे टैक्स में अगर टोटल इनकम के क्वेश्चंस है तो वो आप ऑब्वियसली सिलेबस कंप्लीशन के बाद ही कर पाते हैं, आ, पहले नहीं हो सकते, ठीक है ना। तो वो चीजें आपकी बाद में होती है, बट एक बार के लिए एटलीस्ट जो बेसिक एमसीक्यूज है चैप्टर के वो आप साथ के साथ ही कंप्लीट करते चलेंगे। जब सब्सिक्वेंट रिविजन में आते हैं तो बेटा कॉन्सेप्ट प्लस सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपने देखने हैं। अब सारे क्वेश्चन नहीं करने, कुछ ऑडिट और कुछ प्रैक्टिस करते हैं और फिर कुछ क्वेश्चन सिलेक्ट करते हैं जिसमें मेजरली कॉन्सेप्ट आपके कवर हो जाते हैं। ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के अंदर चीजें आपकी अप्लाई हो जाती है, पर फॉर थ्योरी सब्जेक्ट्स आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। आपको कीवर्ड्स अंडरलाइन करने हैं, उसमें अगर आपके पास में अगर आपको लगता है वो निमोनिम्स टाइप का आपके पास इस्तेमाल करना है, आपको फ्लैश कार्ड्स का इस्तेमाल करना है, आपको समरी चार्ट्स का इस्तेमाल करना है, आप उसका यूज करिए फॉर बेटर मेमोरी टेक्निक्स। अगर आपको लगता है uh, जरूर कोशिश करें कि एक से दो क्वेश्चन हर चैप्टर में हाथ से जरूर लिख के देखें।
ताकि आप लोगों को एक आइडिया लगे कि आपका थॉट प्रोसेस क्या चल रहा है। याद करने में और उसे लिखने में बहुत फर्क पड़ता है मेरे प्यारे बच्चों। तो उस चीज का आप लोग को ध्यान रखना है जब भी आप थ्योरी सब्जेक्ट्स की रिवीजन करते हैं। Law and audit primarily, taxation में at certain places and obviously in accounting standards to a certain extent, जहां थ्योरी वाले स्टैंडर्ड्स आते हैं। तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आप समरी चार्ट, समरी नोट्स का अपने पास भरपूर फायदा उठाएं, आप चीजों को याद करने की कोशिश करें, उसमें की वर्ड्स जो अपने पास में ध्यान रखें, और आप अपने पास में जो है मेमोरी टेक्निक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके अंदर में। एक कोशिश जरूर करिए, आप जिस भी रूम में आप अपने पास जहां पे भी स्टडी करते हैं जैसे भी है, आप अपने कुछ जगह बेटा एक एक पेजेस के अंदर या दो दो पेजेस के अंदर एक बार नंबरिंग वाली चीजों को नोट डाउन कर लीजिए। लाइक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अंदर सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के जो नंबर और नेम है वो होने चाहिए। जहां पैरा नंबर हम याद कराते क्लास में वो एक जगह पे नोट कर लीजिए। ऐसे इनकम टैक्स के जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो एक दो पेजेस के अंदर जो आपको टीचर ने कराए हैं वो अपने पास में बेटा सेक्शन और उसकी हेडिंग को लिख लीजिए, ताकि वो चीजें आपने याद रखनी है। लॉ के इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ऑडिट के अंदर में आप देखेंगे स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है वहां पे, जैसे अकाउंट्स में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, वहां स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग उनके एक ही जगह पे हो तो आ, कुछ सब्जेक्ट्स में आपके फॉर्मूलाज होंगे एफएम कॉस्टिंग के अंदर, वो एक एक जगह पे नोट होंगे ना, तो आपके लिए हमेशा वो लास्ट डे मदद करती है। और ये सारे एफर्ट्स ना आपके बेटा फर्स्ट रिवीजन में या प्रिपरेशन फेज में ही आ, मदद मिलती है। ये सेकंड रिवीजन पेपर वाले दिन नहीं बना पाते, ये अभी बना सकते हो ये समरीज और ये जो चार्ट्स वगैरह होते हैं, ताकि आपको नेक्स्ट रिवीजन में बहुत जल्दी आपको हमेशा रिवीजन में आपके पास मदद मिलती है। देन आप इस चीज का भरपूर फायदा उठा सकते हैं चार्ट ऑफ सोर्सेज का। ये आप हर सब्जेक्ट के अंदर कर सकते हैं। जैसे मैं आप लोगों को यहाँ पे अकाउंट्स का एक तरीके से दे रहा हूँ कि आपका क्या क्या कंटेंट है उस पर कंट्रोल रखने के लिए आप इसका भरपूर फायदा उठाएं। लाइक कि आपके असाइनमेंट क्वेश्चंस हो गए, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हो गए, मार्किंग आप अलग कर रहे हो उसमें से कौन से है, पर क्या ये चीजें आपने कर ली कि नहीं कर ली। क्या आरटीपी हमने मई 24 का देख लिया, सितंबर का आएगा, जनवरी का आएगा, पीवाईक्यू हमने अपने पास कर लिया, एमटीपी देख लिया, तो टिक होते जाएंगे तो आपको पता रहेगा हाँ भाई यार इस सब्जेक्ट का इस टॉपिक का ये हो चुका है। तो सारे सब्जेक्ट्स का चैप्टर बाय चैप्टर ऐसा ट्रैकर अगर आप रखते हैं तो आपको बहुत मदद करेगा ओवर दी कंट्रोल, क्योंकि इतने सारे छह सब्जेक्ट्स में इतने सारे चैप्टर्स है, इतना भरपूर कंटेंट है, तो कैसे कंट्रोल रखेंगे, मेमोरी पे तो नहीं चलेगा। तो आप हर सब्जेक्ट के अंदर में क्या क्या आपके सोर्सेज ऑफ स्टडी है, क्या आपने वो कर लिया कि नहीं कर लिया, और जहां पर इंपॉर्टेंट चीजें अगर मार्क कर रखी है तो वो यहीं पे रेफरेंस दे दीजिए कि उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करना है। जहां एक या दो क्वेश्चन मान लो कोई एमटीपी में नया क्वेश्चन लगा या आरटी में लगा, तो यहीं लिख के रख लो उसका, बस ये और ये क्वेश्चन देखना उस चैप्टर के सामने, ठीक है। टिक करते जाओगे तो आपको हमेशा पता रहेगा हाँ भाई ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो मुझे पता रहेगा जो मुझे अपनी तरफ से एक्स्ट्रा चीजें करनी है ताकि आपका कंप्लीटनेस रहे सिलेबस का। देन बेटा कुछ सर्टेन टिप्स, कॉमन पॉइंट्स जो हर बच्चे को मैं हमेशा बोलता हूँ इन चीजों का ध्यान रखने। आपने टेस्ट जरूर देने बेटा, अपने आपको इवैल्यूएट करने के लिए जो भी मास्टर टेस्ट सीरीज आती है आपको लगता है आपने टेस्ट जरूर देने, एक एक फुल सिलेबस टेस्ट लास्ट तक जाते हुए जरूर देने, बीच के टेस्ट भी आप दे सकते हैं ताकि आप लोगों को मदद मिलेगी और आप लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ता है, गलतियों का पता चलता है। एक टाइम टेबल प्रॉपर बनाए पढ़ने का, सेल्फ स्टडी का, वो सारी चीज हमेशा मैनेज करें। बहुत ज्यादा टाइम टेबल का रोल आता है जब आप सेल्फ स्टडी के फेज में जाते हैं, जब आप रिवीजन फेज में जाते हैं।
Sleep and diet obviously proper होनी चाहिए, आपको अपनी तबीयत का ध्यान रखना है। इस समय तो आप देख के चलिए कि बहुत ज़्यादा गर्मी का टाइम है तो हमें अपने पास में हाइड्रेटेड रहना जरूरी है। वेदर चेंजेस आपके पास आएंगे तो अगर आपकी तबीयत खराब होती है किसी वजह से तो बेटा उसका इंपैक्ट आपकी स्टडीज में बहुत ज़्यादा आता है, और ऐसा आपने देखा भी होगा पहले अगर कभी हुआ है तो। सो प्लीज़ मेक श्योर आपने अपने पास में इन चीज़ों का ध्यान रखना है। आपके लिए बेटा सारे के सारे सब्जेक्ट बराबर है। ये अलग बात है जैसे अकाउंट्स और टैक्स का सिलेबस ज्यादा है पर बाकियों का कम है तो समय ज्यादा लग सकता है, पर आपके माइंडसेट में सारे के सारे सब्जेक्ट बराबर है, छह के छह सब्जेक्ट आपके बराबर है। एडुकेट ब्रेक्स ब्रेक्स में जरूर ले और जरूर भी आप डेली एक्सरसाइज रखें, बिकॉज हमें एनर्जी लेवल्स मेंटेन करने फॉर द नेक्स्ट सेवन मंथ्स, ठीक है ना। अभी क्या अगर मैं आज से देखता हूं तो उसके लिए आपने ध्यान रखना है कि आप प्रॉपर ब्रेक जरूर लेते रहे, पढ़ाई के दौरान में एक्सरसाइज करते रहे, सो दैट आप अपने पास में हमेशा की तरह एक एनर्जेटिक रहे और हेल्थ वाइज में हम अपने पास में बेटर रहे। And be positive and stay motivated मेरे प्यारे बच्चों, because that is very important in this course. Because CA inter में आके एक डिफरेंट बॉल गेम हमें देखने को मिलती है, सब्जेक्ट्स काफी सारे लंबे देखने को मिलते हैं, क्वेश्चंस बहुत ज्यादा है, कितनी चीजें हम याद रखें। So you have to stay positive and just believe in yourself कि यस अब मैं कर सकता हूं और मैं करके दिखाऊंगा या करके दिखाऊंगी। और मेरे को अपने घर वालों का सपना जो मेरा एक गोल है, अब मैंने अपने लिए रखा हुआ है ca बनने का, उसके लिए जो ये पढ़ाव है एक प्रकार का ca inter को क्लियर करना है, मैं जरूर करके दिखाऊंगा या दिखाऊंगी। तो मेरी बेस्ट विशेष आप बच्चों के साथ है, इन चीजों को जो मैंने आपके साथ डिस्कस करी वो बेटा जरूर फायदा उठाए। बाकी बच्चों के साथ क्लासेस में और आने वाले समय में भी बहुत सारी बातें होती रहती है जिनका अगर फायदा उठाते हैं तो ऑब्वियसली आप CA Intermediate के अटेम्प्ट को बेटा फर्स्ट अटेम्प्ट में, जैसे कि अगर आपका जनवरी 25 में आप देंगे तो आप जरूर क्लियर कर पाएंगे बेटा। सो ऑल द बेस्ट मेरे प्यारे बच्चों, take care and bye bye.